देश की एक एक इंच जमीन की देश के स्वाबिमान की प्रक्षा करेगा भारत सांस्कृति गुरुप से एक शांति प्रिय देश है हमारा इतिहाश शांति का रहा है भारत का वैचारिक मंत्र ही रहा है लोकाहा समस्ताहा सुखिनो भवन्तु हमने हर यूग में पूरे समसार में शांति की पूरी मानवता के कल्यान की कामना की है हमने हमेशा से ही अपने पडोसियों के साथ एक कोपरेटिव और फ्रेंडली तरीके से मिलकर काम किया है हमेशा उनके विकास और कल्यान की कामना की है जहां कहीं हमारे मद्भयत भी रहे हैं हमने हमेशा ही ये प्रयास किया है कि मद्भयत विवाद न बने डिफ्रन्सीज डिस्प्यूट्स में न बदले हम कभी किसी को भी उक्सात नहीं है लेकिन हम अपने देश की अखनता और संप्रभूता के साथ समझोता भी नहीं करते हैं जब भी समय आया है हमने देश की अखनता और संप्रभूता की रक्षा करने में अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया है अपनी ख्शमताओं को साबित किया है त्याग और तितिक्षा हमारे राष्टिय चरित्र का हिस्सा है लेकिन साथ ही विक्रम और विर्ता भी उतना ही हमारे देश के चरित्र का हिस्सा है मैं देश को भरोसा दिलाना चाहता हूँ हमारे जवानों का बलिदान विर्त नहीं जाएगा हमारे लिए भारत की अखंडता और संप्रभूता सर्वोच्च है और इसकी रक्षा करने से हमें कोई भी रोक नहीं सकता इस बारे में किसी को भी जरावी ब्रह्म या संदेह नहीं होना चाहिए भारत शांती चाहता है लेकिन भारत उक्साने पर हर हाल में यचोतीत हर हाल में यथोचित जवाब देने में सक्षम है और हमारे दिवंगत शहीद वीर जमानों के विशे में देश को इस बात का गर्व होगा कि वे मारते मारते मरे हैं अभी मेरा आप सभी से सभी आदर्णे मुक्हमंत्रीशी से सभी यहाँ इस मीटिंग में वर्चुल मीटिंग उपस्तित आप सभी से आग्रह है कि हम खड़े हो करके दो मिनिट मौन रख करके इन वीर सपुतों को पहले सरत धांजरी देंगे उसके बाद आज जो हमने हमारी मिटिंग तै की है उस मिटिंग को आगे बढ़ाएंगे ऑम शांति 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 है झाल झाल